तो आज मैं बात करूँगा Guardian of the Galaxy Vol. 3 से लेटे काफी कमाल के अपडेट के बारे में साथी साथ बात करूँगा कुछ चैस्टर अपडेट के बारे में तो गाइस वीडियो को पूरा देखेगा अपडेट बहुत ही जादा कमाल के हैं तो सबसे पहले बात करते हैं डॉस्टर अपडेट के बारे में तो फाइनली हमें न्यू इमेजिस देखने को मिली हैं जो की एकदम स्टिल इमेजिस हैं और देन हर एक इमेजिस में हमें ऐसा लग रहा है कि सुचुएशन काफी जादा बिगडी हुई है और तो और सबसे जा वारवशीन भी देखने को मिलेंगे जी हां ओफिशली कानफम हो चुका है साथ यसीरिस में आपको बहुत सारे कैमिस भी कैमिस भी देखने को मिलेंगे और अपडेट तो ये बी आ रहे हैं कि एक तोस्त neurotANTż का डिन पर उग प्यंवी देखने को मिले। तो सभी को पता है कि वो सीरीज में तो आई रहे हैं सिक्रेट इन्वेशन में और साथ दी मार्वल्स में भी तो आई रहे हैं जो कि Captain Marvel की मूवी है अपका मेंग और इसी के साथ एक और मूवी में वो आ रहे हैं जिसका नाम है Quantum Mania, Ant-Man की थर्ड मूवी तो यह officially confirm हो चुका है क इन मूवीज में सीरीज में हमें Samuel Jackson as Nick Fury देखने को मिलेंगे एक रूमर आ रहा है कि Dare Devil MCU में रिबूट हो सकती है Hopefully देखते हैं क्या होता है आने वाले फीचर में वसी के साथ आप बात करते हैं Volume 3 की Set Images के बारे में तो डेब बेटिश्टा की New Set Images आई है जो की बहुत अच्छी लग रहे है और costume काफी जाद गंदा और डेमिज लग रहा है वसी के साथ यहापे Mantis की भी New Set Images देखने को मि चुकी है जो कि Officially Confirm हो चुका है वसी के साथ यहाँ पर हमें एक Set Images देखने को मिले थी जिसमें की Confirm हो जाता है कि Dan Brown एक्च्वल में Ultron Bot का Character प्ले कर रहे हैं जो की बहुत बड़ी बात है और वसी के साथ एक 12 दिन कमाल का Update तो Kristen जो की MG का Character प्ले करती है उन्होंने बताया क कि वह फीचर में इस Character को प्ले करने के लिए रेटी है यानि कि फीचर में कुछ बड़ा होने बाला है तो गाईस यह थे वह कावी सारे कमाल के Update आपको कौन सा अच्छा लगा मुझे कमें सेक्शन में ज़रू बताएगा और गाईस आज की बस इतना ही मिलते हैं नेस्ट वी क fällt के weighted ही मी देड़ा होने की इतना ही मिलते हैं आब एक जाब वो कावी मिलते हैं इतना हैं